नमस्कार, मैं हूं Kamal Shrimali. आप सभी का बहुत बहुत स्वागत आपके अपने चैनल में और rashifal 2023 के हाईलाइट वर्जन के इस एपिसोड में। ये हाईलाइट वर्जन इसलिए है कि मैं आपकी जिज्ञासा को शांत करने के लिए, आप बहुत ज़्यादा जिज्ञासु हो रहे थे कि 2023 में क्या मेजर होने वाला है, तो 2023 में मेजर प्लेनेट चेंज हो रहे हैं, इसमें कोई शक नहीं है। और इसीलिए ज़रूरी था, मैंने भी आपकी बात मानना कि मैं आपको पहले से ही अवेयर करूं ताकि आप दीपावली पर एक प्लानिंग कर लें कि आपको 2023 में क्या मिलने वाला है और क्या सावधान आपको रहने वाला है। तो जो मेजर चेंजेस होने वाले हैं, 17 जनवरी 2023 को शनि चेंज होगा, फिर उसके बाद 23 अप्रैल 2023 को बृहस्पति चेंज हो जाएंगे और आगे 30 अक्टूबर 2023 को राहु और केतु चेंजेस हो जाएंगे। ये तीनों मेजर प्लेनेट है और ये आपकी राशिफल पर इम्पैक्ट करेंगे, आपकी लाइफ पर इम्पैक्ट करेंगे और इसका असर जरूर होगा। और उसका असर क्या होगा यही जानने का उद्देश्य इस एपिसोड का है। तो सबसे पहले 17 जनवरी 2023 को शनि राशि परिवर्तन करेंगे और आपकी राशि से सिक्स्थ हाउस में आ जाएंगे। शनि को यहाँ पर बहुत ज़्यादा शुभ माना जाता है। तो ऐसी स्थिति में शनि का राशि परिवर्तन आपको हेल्थी बना देगा। जो आपकी लाइफ में कर्ज, कंपटीशन, वाद विवाद की स्थिति है उसमें आपको राहत मिलेगी, आपकी स्ट्रेंथ बढ़ जाएगी, आपके एनर्जी लेवल बढ़ जाएगा और साथ ही साथ आपके बुद्धि बल में भी स्ट्रेंथ आएगा। अतः जो लोग भी जो ऐसा काम करते हैं जिसमें आपको दिमाग की ताकत ज़्यादा लगती है, उन लोगों के लिए ये शनि का राशि परिवर्तन बहुत ज़्यादा सपोर्ट करेगा। और जो ऑलरेडी स्थिति है कि बृहस्पति राशि से सेवंथ हाउस में आपको 23 अप्रैल 2023 तक कंटिन्यू सपोर्ट करते रहेंगे आपके कैरियर में ग्रोथ के लिए, या ये बोल सकते हैं आपको इनकम इंप्रूवमेंट, सक्सेस निरंतर मिलती रहेगी। आपके खुद के अंदर बहुत ज़्यादा कॉन्फिडेंस बढ़ेगा या आपका एनर्जी लेवल बढ़ेगा, आपका कंसंट्रेशन बढ़ेगा, उससे भी आप बहुत ज़्यादा अच्छे ढंग से इनकम कर पाएंगे या अच्छे ढंग से ग्रो कर पाएंगे। आपके फ्रेंड्स का, सर्कल का साथ आपको मिलेगा और साथ ही साथ आप अपने सर्कल से बहुत अच्छे ढंग से सपोर्ट ले पाएंगे, अपने आप को ग्रो कर पाएंगे। जो लोग कोई मार्केटिंग से संबंधित कामकाज करते हैं, इंश्योरेंस से संबंधित कामकाज करते हैं, या जिन लोगों का कामकाज ऐसा है कि उनको कारोबारी यात्राएं ज़्यादा करनी पड़ती है, उन लोगों के लिए शनि बहुत वरदान के रूप में है या एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी सक्सेस आपको मिलने वाली है। शनि की वापस दृष्टि पड़ रही है, वो भी पराक्रम भाव पर है, तो ऐसी स्थिति में आपकी स्ट्रेंथ, आपकी जो भी फ्रेंड सर्कल की स्ट्रेंथ है वो जबरदस्त ढंग से बढ़ेगी और उसका लाभ आपको मिलने वाला है।
जो लोग विवाह के बारे में सोच रहे हैं 2023 की अप्रैल से पहले आपको विवाह के लिए एफर्ट करना है या आपको हाँ बोलना है, क्योंकि उसके बाद में आपके लिए वो समय देरी का हो जाएगा, क्योंकि बृहस्पति राशि परिवर्तन करके आपकी राशि से एट्थ हाउस में चले जाएंगे। आइए अब बात करते हैं नेक्स्ट चेंजेस की, वो है 23 अप्रैल 2023 को बृहस्पति राशि परिवर्तन करके आपकी राशि से एट्थ हाउस में आ जाएंगे। तो जो बृहस्पति की दृष्टि है वो आपकी राशि से ट्वेल्थ हाउस पर होगी, सेकंड हाउस पर होगी और साथ ही साथ आपकी राशि से फोर्थ हाउस पर होगी। तो राशि से एट्थ हाउस में बृहस्पति आपको हेल्थ वाइज डिस्टर्ब कर सकता है। जो लोग डायबिटिक हैं, जिन लोगों को पेट या आंतों से संबंधित प्रॉब्लम रहती है, उन लोगों को बहुत ज़्यादा सेफ रहना पड़ेगा, सावधान रहना पड़ेगा या अपना इलाज सही ढंग से कराना पड़ेगा और डॉक्टर की बात आपको 100% माननी पड़ेगी, क्योंकि बृहस्पति एंजाइम्स का अधिपति भी है। जो डाइजेशन पावर होती है उसके लिए बृहस्पति जिम्मेदार होते हैं। बृहस्पति खुद यदि राशि से एट्थ हाउस में तो आपको भी उतना ही अलर्ट होना पड़ेगा, नहीं तो फिर उसका खमियाजा भुगतना पड़ेगा। जो 23 अप्रैल से जो बृहस्पति की स्ट्रेंथ है वो आपको इन्वेस्टमेंट में फायदा देगी। आपके पेरेंटल प्रॉपर्टी से संबंधित कोई मामले उलझे हुए हैं उसको सही कर देगी या उसको सुलझा देगी, वो सपोर्ट आपको मिल जाएगा, वो प्रॉपर्टी आपको मिल सकती है, या जो भी बंटवारा हो उसमें आपको कैश मिले तो आप कैश ले लीजिए और कोई प्रॉपर्टी मिले तो भी आप ले सकते हैं, क्योंकि स्थितियां आपके फेवर में ज़्यादा है, आपके पक्ष में ज़्यादा है, इसलिए वो काम होने की स्थिति ज़्यादा बनी हुई है। या आप उसकी आशा कर सकते हो कि जो भी समय आने वाला है 2023 में वो आपको मिलने वाली है और आपके खुद के इन्वेस्टमेंट आपको स्ट्रेंथ देंगे, आपको पावर देंगे, आपको ग्रो करेंगे। और ऐसी स्थिति में वो इन्वेस्टमेंट आपको फाइनेंस में, फाइनेंशियल कंपनियों में करने चाहिए, गोल्ड पर करना चाहिए, वो आपके लिए सबसे ज़्यादा बेटर होगा। आपके माताजी के साथ में रिश्ते सुधरेंगे, अपने खानदान वालों के साथ में भी रिश्ते सुधरेंगे और साथ ही साथ रिश्ते सुधरने से जो स्थितियां नेगेटिविटी की तरफ जा रही थी वो भी कंट्रोल होगी। लेकिन आपकी मैरिड लाइफ में आपको ध्यान रखना पड़ेगा, क्योंकि वहां पर आपकी या तो जीवन साथी के स्वास्थ्य को लेकर के आप चिंतित हो सकते हैं या आपके स्वास्थ्य में वीकनेस के कारण आप उधर ज़्यादा ध्यान नहीं दे पाएंगे। ये बात आपके लिए प्रैक्टिकली सोचने की है या अपने आप को बहुत अच्छे ढंग से मैनेज करने की, मेंटेन करने की है। 2023 के सेकंड हाफ में फाइनेंशियली आपको मैनेजमेंट अच्छे ढंग से करना पड़ेगा। जो स्टार्टिंग में आपने अप्रैल तक मैनेजमेंट देखा है उतना स्ट्रेंथ पाने के लिए आपको मेहनत ज़्यादा करनी पड़ेगी, ये आपको ध्यान रखना पड़ेगा।
आइए अब बात करते हैं आने वाले 30 अक्टूबर 2023 को राहु का राशि परिवर्तन हो जाएगा और उसी क्षण केतु भी राशि परिवर्तन कर देंगे और ये परिवर्तन होकर के राहु आपकी राशि से सेवंथ हाउस में आएंगे। सेवंथ हाउस को दाम्पत्य सुख के बारे में देखा जाता है। तो ऐसी स्थिति में यहाँ पर आपके पारिवारिक रिश्तों में कुछ गलतफहमियां आ सकती है, लेकिन वो लोग जो इंपोर्ट एक्सपोर्ट से संबंधित कामकाज करते हैं, एमएनसी से संबंधित कामकाज करते हैं, आईटी सेक्टर से जुड़े हुए प्रोफेशनल्स हैं, उन लोगों के बाहर जाने के अवसर बहुत मिलेंगे। और साथ ही साथ 2023 में स्टार्टिंग से ही आप में से जो भी एग्जाम देना चाहते हैं, इंटरव्यू देना चाहते हैं, डिबेट में हिस्सा लेना चाहते हैं या अब्रॉड जाकर के कोई कामकाज करना चाहते हैं, अब्रॉड में स्टडी करना चाहते हैं, आपको ये शनि सपोर्ट करते हैं और राहु चेंज होकर के उस सपोर्ट में और ज़्यादा इंप्रूवमेंट ही आया है और ज़्यादा सपोर्ट ही मिला है। तो उस स्थिति में यदि आप ट्राई करते हैं तो आप सफल हो जाएंगे। तो राहु की दृष्टि राशि से इलेवेंथ हाउस पर है, राशि पर है और साथ ही साथ राहु की दृष्टि आपकी कुंडली पराक्रम भाव पर है। तो ऐसी सिचुएशन में यहाँ पर आपको जो भी नॉलेज है उसका फायदा उठाने के अवसर मिलेंगे, लेकिन सिर्फ और सिर्फ ध्यान कहाँ देना है, आपको अपने रिश्तों पर ध्यान देना पड़ेगा, अपनी पर्सनल लाइफ को कंट्रोल करना पड़ेगा, या ये बोल सकते हैं कि आपको गलत फहमियों को हवा नहीं देनी है, अपने रिश्तों को संभालने की आवश्यकता पड़ेगी। लेकिन आपके दिमाग की हलचल उतनी ही ज़्यादा स्ट्रांग हो जाएगी, अर्थात आप ब्रेन पावर से काम लेंगे और अपने कामकाज में ज़्यादा सफल भी हो जाएंगे। ये स्थितियां आपके लिए बहुत ज़्यादा सुखद है, बहुत ज़्यादा बेटर भी है। तो ऐसी स्थिति में नवंबर दिसंबर में जो लोग भी सोच रहे हैं शादी के बारे में, उनकी शादी में अड़चने आएंगी या वो शादी आगे खिसक सकती है, सिर्फ ये सिर्फ बातें ही बन सकती है, बातें ही हो सकती है, उसका परिणाम कुछ निकल नहीं पाएगा। उसके लिए आपको मई 2024 तक अब इंतजार करना पड़ेगा। तो ये था राशिफल 2023 का हाईलाइट वर्जन। डिटेल्ड राशिफल आपको बहुत जल्द देखने को मिलेगा। जैसा कि हर मंथली राशिफल में आप देखते हैं कि सभी ग्रहों का उसमें इम्पैक्ट होता है, क्योंकि यहाँ पर सिर्फ मैंने मेजर प्लेनेट को ही इंडिकेट किया है, लेकिन मंथली राशिफल की तरह जो जो एनुअल राशिफल होता है, वार्षिक राशिफल होता है, उसमें भी जो हर ग्रह का चेंजेस आपके लिए क्या काम करेगा, कहाँ आपको सबसे ज़्यादा ग्रो के मौके मिलेंगे और कहाँ सबसे ज़्यादा सावधान रहना पड़ेगा, वो पॉजिटिव और नेगेटिव सारे पॉइंट मैं आपको बतलाऊंगा डिटेल राशिफल में। तो तब तक आप कीजिए इंतजार राशिफल 2023 का, जो कि मैं बहुत जल्द आपको सौंपने वाला हूं। वहां तक मैं कामना करता हूं कि आप स्वस्थ रहें, प्रसन्न रहें और सुरक्षित रहें। अपना और अपने परिवार का बहुत बहुत ख्याल रखें। आप सभी को मेरा नमस्कार, बहुत बहुत शुभकामनाएं। ईश्वर आपकी रक्षा करे। धन्यवाद।